साई राम साई बाबा का समाधि मंदिर कैसे स्वर्णमय हुआ? कहाँ से आया साई का सुवर्ण सिंहासन और छत्र? इसकी तमाम जानकारी आज के वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं। साई बाबा के महासमाधि के बाद समाधि मंदिर में एक चांदी के चौरंग पर बाबा की एक प्रतिमा रखी गई थी। लगभग 36 वर्ष उसी प्रतिमा का पूजन मंदिर में होता रहा। उन्नीस सौ चौवन में समाधि मंदिर में साई बाबा की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की गई। मुंबई के नरसरवाजी और ग्रुप ने दस हजार रूपए लागत का चांदी का सिंहासन तीन अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठावन यानी हनुमान जयंती के दिन अर्पण किया। सन उन्नीस सौ छियासी में तत्कालीन संस्थान प्रशासन ने लगभग साठ किलो वजन का नया चांदी का सिंहासन बनवाया। सन 2006 में हैदराबाद के साई भक्त विजय कुमार ने सुवर्ण पादुकाएं अर्पण कर दी, लेकिन अभी तक बाबा का सिंहासन सोने से नहीं सजा था। तेईस दिसंबर 2007 को साई भक्त आदि नारायण रेड्डी जी ने 19 किलो 411 ग्राम वजन का सुवर्ण सिंहासन और गर्भगृह में सोने का नक्शीकाम साई मंदिर को अर्पण कर दिया। उस वक्त इन सब की कीमत एक करोड़ निन्यानवे लाख पचपन हजार रूपए थी। इससे साई समाधि मंदिर की रौनक कई गुना बढ़ गई।